Hari Om. Dada Bhagwan का पत्र है, अभी भी बहुत कुछ चाहिए गुरु से, अभी भी बहुत कुछ चाहिए गुरु से। क्यों नहीं चाहिए, अभी तो मिले हैं। गृहस्थ पूरा हुआ तो वानप्रस्थ लेना है। गृहस्थ में हमको पति चलाता है, रुकावटें भी हैं, पर अभी कौन है तुम्हारे लिए? गुरु के घर में जो सेवक रहे, गुरु की आज्ञा मन में सहे, जहाँ जहाँ बार बार शुक्राने मानोगे। गुरु को देखकर तुम भी ऐसे ही चल रहे हो, अनुभव हो जाता है। गुरु को बैठ के देखो तो कैसे उठे कैसे बैठे, माना मन पर कृष्ण ने अर्जुन को कहा, मतलब तो मेरे समान तुमको कदम कदम पर याद हो कि मैं कदम कदम पर तुमको याद हूँ। नानक ताके लागे पाँव, यानी पैखी कर परवरदिगार की वो आमने सामने होने के सिवाय कैसे पैखी करेंगे, पहचान कैसे करेंगे? आखिर हमको लेके क्या जाना है, खाली हाथ जाना है ना। जिस जगत को सपना समझा है उस जगत में किस लिए बैठे हो, है ना। जब पता इल्यूजन है ये सारा, सिर्फ लेने देने का हिसाब है। जिस जिससे हमारा लेना देना ख़त्म होगा, अंजल ख़त्म होगा, हम चले जाएंगे। आखिर भी मायूसी के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। जहाँ रोज़ रोज़ नए नए अनुभव मिलते हैं, उसमें सब आगे बढ़ रहे हैं। जो भी हालतों के कारण गुरु से दूर हैं उनको माफ़ है, पर तुम नहीं समझो तो तुम्हारी हालत ख़राब है। कहीं बेचारे नहीं आ सकते हैं ना, मजबूरी, पैसा भी चाहिए, परमिशन भी चाहिए घर से, तो उनको माफ़ी है। पर जिनको सपोर्ट है उनको तो नहीं होना चाहिए। आपको याद है एक बारी गुरु नानक किसी के घर गए थे, तो वो गरीब थे, उनके पास खाने को कुछ ज़्यादा नहीं था, फिर भी उन्होंने क्या करा, खिचड़ी बना दी और इतने आशीर्वाद दे के गए गुरु नानक कि उनका घर फला फूला हो गया, भरपूर हो गया। इतनी देर में पड़ोसन आई, पड़ोसी ज़्यादा जलते हैं ना, बोलते ये कैसे हुआ, वो बहुत अमीर थी। उसने बोला ऐसे ऐसे संत आए थे तो मैंने खिचड़ी बनाई थी। तो उसने बोला ठीक है। तो उसने भी खिचड़ी बनाई, जबकि वो समर्थ था, उसके पास पैसा था, उसको कुछ भी बड़ा भंडारा कर सकती थी। तो इधर गुरु नानक ने उनको रसो बसो कहा, इन्हें तथास्तु करा। जब गुरु नानक को पता था इसके पास पैसा है, ये और भी कुछ कर सकती थी, वो जो उसके पास था वो भी नहीं रहा। तो हमें ऐसा भी तो नहीं करना है ना, जितना हमारे पास सामर्थ्य है हम उतना करें। भगवान पाने के लिए सहयोग कोई भी नहीं देगा हमें, पहले अपना काम करेंगे। समर्थ सब त्याग कर सकता है, पर असमर्थ के सब पदार्थ छिन जाते हैं। उसके छिन गए थे पड़ोसन के सारे, वो समर्थता वाली थी।
इस चंचल माया जगत पर कोई भरोसा नहीं है, जो है ही नाशवान। ये कब बोल रहे हैं, ये कब के पत्र हैं dada bhagwan के, और आज समय देखो, मे बी 1955, 60, 70, और आज 2023 में हम उनको पढ़ रहे हैं। तो अभी का टाइम देखो कैसा है, जब वो उस टाइम पे बोल रहे हैं कि लोग कैसे हैं। इस चंचल माया जगत पर कोई भरोसा नहीं है, जो है ही नाशवान। बातें करते करते शरीर छूट जाता है, इसलिए गुरु नानक ने कहा है बहु डूबे सियाने। जो लोग बड़े सियाने समझदार बनते हैं ना, वो ज़्यादा डूबते हैं, वो अहंकार से भरे होते हैं। I know आ जाती है, नॉलेज आ जाती है, ज्ञान जो हमारे ज्ञान में बोलते हैं। पहले संसार का हमारे पास अहंकार था, अभी ऊंट जैसा अहंकार हो जाता है। यस वी आर ज्ञानी त्यानी। देखा, हम दोनों चीज़ों में फंस जाते हैं। ब्यूटीफुल ज्ञान dada bhagwan के पत्र हैं। I hope आप सबको बहुत अच्छा लग रहा है। ये मैंने पूरा उनका वो सोचा है कि जितने भी उनके पत्र हैं एक एक करके आप लोगों को दे दूंगी, सो that हमें रिन्यू लगे, उनसे मिलन लगे दोबारा से, है ना। Hari Om, खूब सारे आशीर्वाद। God bless to all.